Hello friends, good morning, welcome in AD Star Classes. मैं विवेक एक बार फिर से आपका AD Star Classes में स्वागत करता हूं। चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने current affair के सेशन की और देखते हैं हमारे current affair के सेशन में कौन-कौन सी बातें इंपॉर्टेंट है। शुरुआत करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से कहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियोज़ को LIKE, SHARE और SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें और अधिक से अधिक लोगों के पास हमारे वीडियोस को शेयर करते रहें। आज का हमारा पहला टॉपिक है विश्व जूनोज दिवस। अभी हाल ही में 6 जुलाई को विश्व जूनोज दिवस मनाया गया है। आखिर ये क्या होता है जूनोज? सबसे पहले इसको इमेज में देखते हैं। ये है वर्ल्ड जूनोज डे। बहुत अलग-अलग टाइप के जो वायरस, जो बैक्टीरिया, जो पैरासाइट्स होते हैं या जो अलग-अलग प्रकार के जो एनिमल्स होते हैं, उनके बारे में हम एक ही प्लेटफॉर्म पे आकर जो जानकारी इकट्ठा करते हैं उसको हम जूनोज कहते हैं। इसी को जब हम अलग-अलग कैटेगरी में बांटते हैं तब हम इसको बायोलॉजी में जूलॉजी या बॉटनी या अलग किसी नाम से हम इसे परिभाषित करते हैं, लेकिन सारे चीज़ों को एक प्लेटफॉर्म पे ले आना यानी जूनोज कहलाता है। हर साल 6 जुलाई को जूनोटिक रोगों के जोखिम के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व जूनोज दिवस मनाया जाता है। जूनोज संक्रामक रोग किस किस से होते हैं? तो जो वायरस से होने वाले रोग हैं उसे, बैक्टीरिया से होने वाले रोग वो, और पैरासाइट्स यानी परजीवी से होने वाले जो इन्फेक्टेड डिसीजेज हैं, जो संक्रामक रोग हैं वो हैं। साथ ही जो जानवरों से मनुष्यों में फैल सकते हैं जैसे कोविड-19। और इसके विपरीत या तो जानवरों के सीधे संपर्क में या अप्रत्यक्ष रूप से वेक्टर जनित या खाद्य जनित के जरिए भी ये फैल सकता है। इस दिन की शुरुआत 6 जुलाई 1885 से हुई थी, जब लुई पास्चर ने रैबीज वायरस के खिलाफ पहला टीका सफलतापूर्वक पब्लिश किया था। और ये टीका एक जूनोटिक बीमारी के खिलाफ था, यानी जो रैबीज बीमारी थी वो एक जूनोटिक बीमारी है जो कि एनिमल्स के द्वारा, जो कि कुत्तों के द्वारा इंसान में फैलती है। इसको हम जूनोटिक डिसीजेस भी कहते हैं। अगली खबर है मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, उम्मीद करता हूं आपको डेट नहीं भूलना है। विश्व जूनोज दिवस 6 जुलाई।
मैरी कॉम को और मनप्रीत सिंह को होने वाले अगस्त से लेकर के सितंबर फर्स्ट वीक तक के टोक्यो ओलंपिक में भारत के ध्वजवाहक के रूप में चुना गया है। इससे पहले मैंने आपको कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, बताया था कल की क्लास में कि टोक्यो ओलंपिक के ध्वजवाहक के रूप में चुना गया, जो कि तमिलनाडु के 25 साल के एक व्यक्ति हैं। उनके बारे में आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वो टोक्यो ओलंपिक के ध्वजवाहक हैं, इनकी बात की गई है। तो ये मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह, आप सबसे पहले इनको इमेज में देखिए, इनको भारत के ध्वजवाहक के रूप में चुना गया, ना कि ऑल ओवर टोक्यो ओलंपिक के ध्वजवाहक के रूप में। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इनको भारत के ध्वजवाहक के रूप में चुना गया है। बाईं तरफ आपको दिख रही होंगी मैरी कॉम और राइट साइड में आपको दिख रहे होंगे मनप्रीत सिंह। भारतीय ओलंपिक संघ यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने घोषणा की कि टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में 6 बार की विश्व मुक्केबाजी चैंपियन MC Mary com और पुरुष हॉकी टीम के कैप्टन मनप्रीत सिंह भारत के ध्वजवाहक होंगे। 2018 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक विजेता बजरंग पुनिया 8 अगस्त को समापन समारोह में ध्वजवाहक होंगे, ये भी आपको याद रखना है। पहली बार आगामी टोक्यो खेलों में लिंग समानता सुनिश्चित करने के लिए भारत से एक पुरुष और एक महिला 2 ध्वजवाहक इस बार नियुक्त किए गए हैं। साथ ही IOA ने इस संबंध में खेलों की आयोजन समिति को फैसले से अवगत भी करा दिया है। चीजें आपको याद रखनी है। अगली खबर है, वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन को अब सरकारी मान्यता मिल चुकी है। क्या है वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन? तो सबसे पहले आप इमेज में देखिए, वाको इंडिया का ये लोगो है और ये है वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन। युवा मामले और खेल मंत्रालय ने भारत में किक बॉक्सिंग खेल के प्रचार और विकास के लिए वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन को राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता देने का निर्णय लिया है। ये एक फेडरेशन है जिसे हाल ही हाल में शुरू किया गया और इसका उद्देश्य ये है कि भारत में भी किक बॉक्सिंग खेलों का प्रचार और उसकी विकास की जाए। ठीक है, किक बॉक्सिंग खेल की मान्यता और विकास के लिए ओलंपिक आंदोलन में पूरी तरह से शामिल और स्वीकार किया जाना भी महत्वपूर्ण है।
अगली खबर है आदिवासी की आय बढ़ाने के लिए। जो आदिवासी होते हैं उनकी आय बढ़ाने के लिए KVIC यानी KVIC का फुल फॉर्म क्या है? Khadi and village industries commission, इसको हिंदी में कहते हैं खादी और ग्रामोद्योग आयोग। तो इस खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने एक परियोजना शुरुआत की है जिसका नाम रखा गया है बोल्ड परियोजना। और KVIC का फुल फॉर्म मैं आपको एक बार फिर से बता दूं तो Khadi and village industries commission. Khadi और ग्रामोद्योग आयोग ने शुष्क और अर्ध शुष्क भूमि क्षेत्रों में बांस आधारित हरे पैच बनाने के लिए प्रोजेक्ट बोल्ड, बोल्ड यानी bamboo oasis on lands in drought, यानी जो ड्राफ्ट एरिया है उस भूमि पर बांस का उत्पादन करने के लिए इसे लॉन्च किया गया है। ये अपनी तरह का पहला अभ्यास है और ये भारत में अपनी तरह का पहला अभ्यास तो है ही, साथ ही जो राजस्थान के उदयपुर में आदिवासी गांव निचला मंडवा से शुरू किया गया था। इस परियोजना के तहत विशेष बांस प्रजातियों के 5000 पौधे यानी बम्बूसा टुल्डा और बम्बूसा पॉलीमोर्फा को लगभग 16 एकड़ में खाली ग्राम पंचायत भूमि में लगाया गया है। बात करते हैं क्या होते हैं बांस। ये है बांस, आप इमेज में देखिए, हरे कलर के होते हैं काफ़ी और लंबे लंबे से होते हैं, काफ़ी पतले से होते हैं। ये बुड़ी बारहमासी सदाबहार पौधों का एक समूह है। हालांकि यह एक पेड़ की तरह दिखाई देता है। टैक्सोनॉमिक रूप से ये घास भी है, यानी इसको घास की कैटेगरी में रखा गया है। भारत में उत्तर पूर्वी राज्य देश के कुल बांस उत्पादन का लगभग 70% हिस्सा उगाते हैं। बात KVIC की है, Khadi and village industries commission की, तो इसकी स्थापना 1956 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और KVIC के वर्तमान समय के अध्यक्ष हैं विनय कुमार सक्सेना। अगली खबर है, सेना में DRDO के द्वारा डेवलप किया गया 10 मीटर ब्रिजिंग सिस्टम को हाल ही में शामिल किया गया है। ये है 10 मीटर ब्रिजिंग सिस्टम और इसी को अभी इंडियन आर्मी में शामिल किया गया है और इसको DRDO के द्वारा डेवलप किया गया है। सेना ने उत्पादन agency Larsen and Toubro limited के सहयोग से रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी DRDO के द्वारा डिजाइन और विकसित 12 शॉर्ट स्पैन ब्रिजिंग सिस्टम जो कि 10 मीटर का पहला उत्पादन लॉट शामिल किया गया है।
SSBS 10 metre एक सिंगल स्पैन के रूप में 9.5 मीटर तक के अंतराल को पाटने में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाता है, जो 4 मीटर चौड़ा है और पूरी तरह से अलंकृत सड़क मार्ग को प्रदान करता है, जो सैनिकों की तेज आवाजाही सुनिश्चित करेगा। साथ ही बात DRDO की है तो DRDO यानी defence research and development organisation, इसकी स्थापना 1958 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और DRDO के वर्तमान समय के अध्यक्ष हैं डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। इसके अलावा DRDO से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि उसका मोटो क्या है। इसके दो मोटो हैं। संस्कृत में इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम और इंग्लिश में इसका मोटो है strength origin is in science. अगली खबर है the fourth lion, एक बुक है एसेस फॉर गोपाल कृष्ण गांधी। पूरी बुक का नाम क्या है? The fourth lion essays for Gopal Krishna Gandhi. इस पुस्तक को अभी हाल ही में पब्लिश किया गया है। ये बुक है the fourth lion essays for Gopal Krishna Gandhi. Venu Madhav Govindu और श्रीनाथ राघवन ने the fourth lion essays for Gopal Krishna Gandhi नामक पुस्तक लिखी है। पुस्तक में 26 निबंध शामिल हैं जो जीवन के विभिन्न क्षेत्रों और दुनिया भर से आए व्यक्तियों के द्वारा दिए गए हैं। अगली खबर है नवंबर 2021 में 52 यानी 52वां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में आयोजित किए जाने की घोषणा की गई है। क्या लिखा है? 52 second international film festival of India in Goa. Date देख लीजिए आप, 20 नवंबर से लेकर के 28 नवंबर के बीच में इस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन गोवा में किया जाएगा। International film festival of India यानी भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का 52वां संस्करण 20 से 28 नवंबर 2021 तक गोवा में आयोजित किया जाएगा। सूचना और प्रसारण मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा 52वें IFFI के लिए नियम और पोस्टर भी जारी किए गए। भारतीय सिनेमा के लीजेंड श्री सत्यजीत रे की जन्म शताब्दी के अवसर पर इस वर्ष से शुरू होने वाले IFFI में इस वर्ष से सिनेमा में उत्कृष्टता के लिए Satyajit Ray life time achievement award की शुरुआत भी की जाएगी। ये भी आपको याद रखना है। अगली खबर है, एडवर्ड्स को पछाड़कर मिताली राज सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली खिलाड़ी बन गई हैं और ये अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी बनी हैं। यह है मिताली राज और ये अब इंटरनेशनल वुमेन्स क्रिकेटर में एडवर्ड्स को पीछे छोड़कर अब सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली ये प्लेयर बन गई हैं।
भारत की कप्तान मिताली राज इंग्लैंड के पूर्व कैप्टन चार्लोट एडवर्ड्स को पछाड़कर सभी प्रारूपों में महिला क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाली खिलाड़ी बन गई हैं। एडवर्ड्स के 10,273 रनों को पछाड़कर मिताली ऐसी पहली अंतर्राष्ट्रीय ये क्रिकेटर बनी है जो कि दुनिया की सबसे तेज शानदार बल्लेबाज भी बनी है और सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली खिलाड़ी भी ये बन गई है। न्यूजीलैंड की सूजी बेट्स 7,849 रन के साथ तीसरे नंबर पर हैं। अगर बात करें शीर्ष 5 की तो पहले नंबर पर मिताली राज, दूसरे पर एडवर्ड्स, तीसरे पर सूजी बेट्स, चौथे नंबर पर स्टेफनी टेलर 7,832 और मेग लैनिंग 7,024। ये सूची है शीर्ष 5 सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली जो अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब बिल्कुल भी ना भूलें। मैंने आपको पहले भी बोला है, रिवीजन करते चलिएगा, रिवीजन करते चलिएगा, ज़रूरी है रिवीजन करना। अगर आप रिवीजन नहीं करते हैं तो पीछे वाली चीज़ों को आप ऑटोमेटिक भूलना शुरू कर देंगे। तो फिर से मैं कह रहा हूँ, रिवीजन करते चलिएगा, प्रैक्टिस करते रहिएगा, जिससे कि आपका प्रैक्टिस बना रहे। साथ ही साथ कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़िएगा, जिससे कि आपके डाउट्स भी क्लियर किए जा सकें। और इन सभी के साथ साथ सब्सक्राइबर आप बढ़वाते चलिएगा, ज़रूरी है सब्सक्राइबर बढ़वाना, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। तो ठीक है दोस्तों, इतना ही। जय हिंद, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुश रहिए, आप रिवीजन करते रहिए।